Hello everyone, uniform circular motion के प्रोजेक्शन को जो हम लोग SHM पढ़ते हैं उसका उसका थोड़ी एक्सप्लेन किया था आपको और uh, कुछ एग्जांपल से uh, उस टेक्निक को यूज़ करना आपको इजी गिरेगा, इसलिए यहाँ पर कुछ एग्जांपल्स को मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि किस तरह से सॉल्व करते हैं SHM के क्वेश्चंस यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के प्रोजेक्शन को लेकर के, है। तो जैसे ये क्वेश्चन है ना, सिंगल पार्टिकल SHM करेगा तब भी आप यूज़ कर सकते हो। जब मल्टीपल पार्टिकल SHM कर रहे होते हैं तो फिर ये टेक्निक काफ़ी हेल्पफुल होता है और क्विकली अपने को आंसर देता है, करेक्टली आंसर देता है। So just for the sake of practice कुछ क्वेश्चंस। दिस इज वन। ये बोलता है कि two particles are in SHM on the same straight line with amplitude a and twice a and with the same angular frequency. It is observed that when first particle is at a distance a by root 2 from origin and going towards mean position, other particle is at extreme position on other side of the mean position. Find phase difference between the two particles. तो जब ऐसा क्वेश्चन पढ़ोगे वो और भी लेंदी हो सकता है, ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स आएंगे, तो अपने कुछ क्रक्स पॉइंट पकड़ने हैं, जैसे कि इनके एम्पलीट्यूड्स क्या हैं। एम्पलीट्यूड उस सर्कल का रेडियस होता है, तो यहाँ पर ये अलग अलग एम्पलीट्यूड पर हैं, इसलिए ए रेडियस का एक सर्कल बनाएंगे और एक ट्वाइस रेडियस का सर्कल बनाएंगे और सेम स्ट्रेट लाइन के अलॉन्ग चल रहा है, सो हम लोग कॉन्सेंट्रिक दो सर्कल बना लेंगे और एक एक्स प्रोजेक्शन किसी डायमीटर पे लेते हैं। इजी इजी रखने के लिए हम लोग एक्स एक्सिस को अपना प्रोजेक्शन एक्स एक्सिस पर लेने वाले हैं, ये हमारा डायमीटर होगा। और इसने फिर फिर अपने को ऑब्जर्व करना है कि फ्रीक्वेंसीज कैसी हैं, दोनों की एंगुलर फ्रीक्वेंसी बराबर है, दैट मीन्स सर्कुलर मोशन में जो पार्टिकल चलेगा वो सेम एंगुलर वेलोसिटी से, एंगुलर फ्रीक्वेंसी से चल रहा होगा। Now it is observe that when first particle is at a distance a by root two, तो अपने को पता है कि अगर इस पर SHM वाला पार्टिकल ड्रॉ ड्रॉ करना है तो ये मीन पोजीशन है, ये प्लस ए, इसका ये प्लस ए होगा, ये प्लस टू ए होगा, ये माइनस ए होगा, माइनस टू ए होगा, Uh, क्योंकि दो अलग अलग SHM सर, राइट। तो फर्स्ट वाला हमारा ए सर्कल वाला है, तो हम ए सर्कल में बात करेंगे, और कहाँ पर है, a by root two distance पर है, तो यहाँ से a by root two left right दोनों हो सकता है, फिर वो बताएगा आपको। And going towards mean position है, uh, तो ए बाई टू आप कहीं से भी ले सकते हो, सिंस इसमें ऑप्शन है डिस्टेंस का, सो आप uh, जैसे मैंने यहाँ पे लिया, आप यहाँ पे भी लोगे तब भी चलेगा। सो ए बाई रूट टू पर हमने उसको पॉइंट बना दिया। अब इसको किस डायरेक्शन में जाना चाहिए, जब हमारा पार्टिकल यहाँ पर होता है मीन पोजीशन से किसी डिस्टेंस पर ए बाई रूट टू पे, तो टूवर्ड्स मीन पोजीशन जा सकता है और अवे मीन पोजीशन जा सकता है। तो उसने बोला है कि टूवर्ड्स मीन पोजीशन जाएगा। अच्छा, ये जो है ये हमारा SHM का पार्टिकल है, लेकिन अगर पार्टिकल को हम सर्कल पे किसी को चलाएंगे जिसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर ये हो, तो वो वो पार्टिकल हमारे इसके परपेंडिकुलर जाने पर सर्कल पे मिलेगा। सो इसको हम बोलेंगे ये हमारा फर्स्ट पार्टिकल है जो सर्कल पे चलने वाला है। अच्छा, इसका एंगल, इसका वेलोसिटी या डायरेक्शन ऑफ मोशन ऐसा होना चाहिए सो that कि इसकी वेलोसिटी को जस्टिफाई करें। सो इसको इस तरह से मूव करना पड़ेगा, that means in anti clockwise sense में इसको चलना पड़ेगा, सो that कि ये पार्टिकल मीन पोजीशन की तरफ जाएगा। जैसे ये फर्दर जाएगा तो ये अंदर की तरफ जाएगा। अंडरस्टूड।
फिर इसके बाद में बोलता है कि other particle is at extreme position on the other side of the mean position, इस पॉइंट के अदर साइड, इस साइड अगर एक तरफ जो आपने ड्रॉ किया उसके अपोजिट डायरेक्शन में जाना है और ट्वाइस ए वाले के लिए जाना है और एक्सट्रीम पे जाना है, तो दूसरा पार्टिकल अपने को यहाँ पे मिलेगा। तो इसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर इसी लोकेशन पर होगा, तो ये एक्सट्रीम पॉइंट से चलेगा। तो ये SHM के लिए टूवर्ड्स राइट चलेगा और पार्टिकल सर्कुलर मोशन में इस तरह से चलेगा, that means anti clockwise. तो इससे अपने को एक बात पता चल गया कि दोनों की direction of velocity, angular velocity जो है वो सेम है। सिंस वो सेम एंगुलर वेलोसिटी से चल रहे हैं तो उनके बीच का जो फेज डिफरेंस है वो कांस्टेंट रहने वाला है। और आपसे वही पूछता है कि what is the phase difference, since answer constant इसका मतलब वो फेज डिफरेंस कांस्टेंट रहा होगा। अब फेज डिफरेंस कैसे पता करते हैं? मीन पोजीशन या जो कि ओरिजिन है, ओरिजिन से फर्स्ट पार्टिकल को ज्वाइन करो, ओरिजिन से सेकंड पार्टिकल को ज्वाइन करो, ये जो दो लाइंस बनने वाले इनके बीच का एंगल अपने को फेज डिफरेंस बताएगा। अब फ्यूचर में क्या होगा, फ्यूचर में ये फाई कांस्टेंट रहेगा, जितना पार्टिकल ये आगे जाएगा टू पार्टिकल इधर जाएगा, उनके बीच का एंगल फाई वही रहेगा और यही फाई अपने को पता करना है। सो, एक बार अपने ये ड्रॉ कर लिया, अब इस फाई को कैलकुलेट करना हमारे लिए बड़ी बात नहीं है। उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि इसी, इसी ट्रायंगल को हम लोग अलग से ड्रॉ कर सकते हैं, ज्योमेट्री को। ये टू पॉइंट था, ये डिस्टेंस ट्वाइस ए थी और ये ए डिस्टेंस थी, ये फाई एंगल था, यही अपने को फाई बताना है। तो लेट्स से ये जो बचा हुआ एंगल उसका अल्फा नाम दे देते हैं। अपने को पता है ये ए बाई रूट टू है और ये ए है, ये नाइन्टी डिग्री है, फुट ऑफ परपेंडिकुलर है। सो यहाँ से कॉस अल्फा लिखा जा सकता है। कॉस अल्फा की वैल्यू आएगी base which is A by root two divide by hypotenuse which is A. तो ये फोर्टी फाइव आ गया, अल्फा फोर्टी फाइव आ गया, इसका मतलब फाइव कितना होना चाहिए, five one eighty minus forty five होना चाहिए। सो वन एट्टी माइनस फोर्टी फाइव करेंगे सो वन थर्टी फाइव आ जाएगा। इसका मतलब है सी ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। That means ये दोनों पार्टिकल्स SHM कर रहे होंगे तो SHM में वो इस तरह से चल रहे होंगे और सर्कुलर मोशन में कुछ ऐसे चल रहे होंगे और उनके बीच का जो फेज डिफरेंस है वो कांस्टेंट रहेगा। इसको आप सिंपल इक्वेशन से भी कर सकते थे। फर्स्ट इक्वेशन बनाओ पार्टिकल की जो यहाँ पर रहता है इनिशियल लोकेशन पे, दूसरा यहाँ पर minus cos omega t type, फिर उनके बीच का फेज डिफरेंस निकालो, तब भी आपको वही आंसर आएगा। ओके, now अगला क्वेश्चन भी देखते हैं, सिमिलर टाइप का है और उसको भी क्विकली सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। इसने फिर बोला टू पार्टिकल SHM करता है, स्ट्रेट लाइन पर है, सेम इक्विलिब्रियम पोजीशन है, एम्पलीट्यूड दोनों के और टाइम पीरियड ओमेगा दोनों का सेम दिया गया है। तो अब अपने को एक ही सर्कल बनाना है क्योंकि सेम एम्पलीट्यूड है और सेम ओमेगा है, तो इसने बता रखा कि ओमेगा हमारा इक्वल है। Now at time t equal to zero, अब उनकी लोकेशंस देखना, one particle is at a displacement y one which is plus A. तो प्लस ए का मतलब ये एक्सट्रीम है, अगर हम एक्स एक्सिस प्रोजेक्शन देखना चाह रहे हैं तो first particle t equal to zero पे यहाँ पर है और second particle minus A by two पर है, यहाँ पर है। तो ये हमारे SHM का पार्टिकल है, तो सर्कुलर मोशन पे चलने वाला पार्टिकल इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रहेगा। आप ऊपर ड्रॉ कर सकते हो, नीचे भी ड्रॉ कर सकते हो, तो जैसे मैंने ऊपर ड्रॉ कर लिया। और they are approaching towards each other, तो इसकी वेलोसिटी तो फ्यूचर में इधर आनी है, तो इसकी वेलोसिटी इधर होनी चाहिए। That means, uh, ये जो पार्टिकल दिखाया गया है इस मोमेंट पर ये इधर चलना चाहिए।
अगर इसको इधर तभी हम बोलेंगे कि अप्रोच करेंगे फ्यूचर में। इसका मतलब है अगर हमने पॉइंट यहाँ पे ड्रॉ किया है तो ये जो पार्टिकल है सर्कुलर मोशन वाला इस तरह से क्लॉकवाइज सर्कल में चलना चाहिए, और इसको क्या, इसको अप्रोच कराना है तो ये भी अपना इस तरह से चलेगा, एंटी क्लॉकवाइज चलेगा, सो that ये अप्रोच करने की कोशिश करेगा। Okay, so then you will find कि इनके बीच का जो फेज डिफरेंस है वो ये फाई हो जाएगा, फाई या थीटा, यहाँ पर थीटा बोल ली गई है। आपसे पूछा गया after what time they will cross each other, तो आप देखोगे कि ये पार्टिकल इधर आएगा, ये पार्टिकल इधर आएगा, इसका मतलब SHM वाला पार्टिकल ये इधर आएगा, ये इधर आएगा। ये जो गैप है theta angle between the two, ये अब कम हो रहा है, डिमिनिश हो रहा होगा, और डिमिनिश होते होते क्या करेगा कि, अ, ये किसी टाइप पे जीरो हो जाएगा, कवर हो जाएगा। तो जहाँ पर ये थी इनके बीच का गैप जीरो हो गया, इसका मतलब वो एक साथ मिल रहे होंगे या क्रॉस कर रहे होंगे। सो, पहले तो अपने को थीटा निकालना है। सो थीटा निकालने के लिए पहले हम अल्फा निकाल लेंगे। ये ट्रायंगल अपने को दिख रहा है अल्फा, सो कॉस अल्फा की वैल्यू आएगी base which is A by two, क्योंकि हम लोग ट्रायंगल यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग लेंथ मैग्नीट्यूड केवल यूज़ करेंगे, तो ए बाई टू और divide by A, so alpha की वैल्यू अपने को सिक्सटी डिग्री आएगी। थीटा कितना होगा, वन एटी माइनस सिक्सटी या pi minus alpha, pi by three कर देंगे तो अपने को अल्टीमेटली कितना मिल जाएगा, two pi by three, one twenty degree. So two pi by three अपने को थीटा मिल गया। अब ये भी ओमेगा से आ रहा है, ये भी ओमेगा से आ रहा है, तो रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच कितनी हो जाएगी, ट्वाइस ओमेगा। और थीटा एंगल कवर करना है, सो कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटीज है, एक्सेलरेशन नहीं है यहाँ पर। So theta is equal to total omega into T, so T must be equal to theta divide by relative angular velocity which is twice omega. और, अ, थीटा हमने टू पाई बाई थ्री निकाल लिया है, और टू ओमेगा की value two pi by T होती है, twice pi twice pi cancel हो गया, टी बाई सिक्स अपना आंसर आ गया। इसका मतलब टी बाई सिक्स के बाद ये फर्स्ट टाइम मीट करेंगे। एस-, इसके बाद अगले बार भी मीट करेंगे, अगली बार मीट करने के लिए इसको क्या होगा, ये, ये इधर क्रॉस कर जाएगा, टू इधर से आएगा, फिर यहाँ कहीं मीट कर रहे होंगे। तो सिंस उसने बोला कि पहली बार कब मीट करेंगे, ऑप्शन भी अपने को दिया गया, तो हम फर्स्ट टाइम के बारे में बात कर लेंगे। ओके, सो इस तरह से हम लोग बिना इक्वेशन बना करके इसको ज्योमेट्री से सॉल्व करके बता सकते हैं। और भी आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, uh, two particles executing SHM of same amplitude, again same amplitude, so one circle, value भी दे रखी है, सेम पीरियड है, सो टाइम पीरियड भी बराबर दे दिया है, सेम इक्विलिब्रियम पोजीशन है, यानी एक ही एक्सिस पर अपने को ड्रॉ करना है। Maximum distance between the two is twenty centimetre, तो जो उसका एम्पलीट्यूड है ना वही उसका मैक्सिमम सेपरेशन है दो के बीच में, ये मैक्सिमम सेपरेशन है। तो उनका फेज डिफरेंस कितना रहा होगा ये अपने को बताना है। देखो मैक्सिमम सेपरेशन तभी होगा जब उनकी वेलोसिटीज़ बराबर हों। तो इसका मतलब है कि अगर पार्टिकल हम, अ, देखते हैं तो एक पार्टिकल अगर हमारा एक लोकेशन पर है तो दूसरा उसके अपोजिट डायरेक्शन में होना चाहिए। I mean like mean position के अबाउट सिमेट्रिकल लोकेशन पे होंगे तभी दोनों की वेलोसिटी क्या होती है, बराबर होती है। तो जिस तरह से हमने ड्रॉ किया है, तो अगर एक पार्टिकल हम यहाँ पर ड्रॉ करते हैं SHM का और ये इधर जा रहा है, सो दूसरा पार्टिकल उतना ही डिस्प्लेसमेंट पर होना चाहिए नेगेटिव और सेम डायरेक्शन में चलेगा। सो जब वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में होती है, इक्वल होती है, तो उनके बीच का सेपरेशन मैक्स करता है। अब वो मैक्सिमम सेपरेशन कितना रखा है, लेट से A is equal to twenty centimetre, तो मैक्सिमम सेपरेशन ट्वेंटी होना है। इसका मतलब ये बचा हुआ हाफ होगा, ये भी बचा हुआ हाफ होगा। इसका मतलब ये कोऑर्डिनेट होना चाहिए ए बाई टू, ये होना चाहिए माइनस ए बाई टू। और इधर चलना है, इसका मतलब उनकी वेलोसिटी पार्टिकल का जो सर्कुलर मोशन वाला आस्पेक्ट है वो इस तरह से अपने को एंटी क्लॉकवाइज में दिखा देने का।
अच्छा ये ए बाई टू हो गया, इसको इस ओरिजिन से इस वन पॉइंट को ज्वाइन कराएँगे, परपेंड फुट ऑफ परपेंडिकुलर डालेंगे, एक ट्रायंगल बन जाएगा। और सिमिलरली यहाँ पे ट्रायंगल बन जाएगा। ये इनके बीच का फेज डिफरेंस है जो कि फ्यूचर में मेंटेन रहने वाला है, सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं। ओमेगा, रिलेटिव ओमेगा क्या हो जाएगा, जीरो, सो फाई कांस्टेंट रहेगा। अगर ये अल्फा हो गया तो ये अल्फा हो गया, हम लोग अल्फा पता कर सकते हैं, cos alpha is equal to A by two divide by A which is half, that means pi by three. ये पाई बाई थ्री हो गया, ये पाई बाई थ्री हो गया, तो total two pi by three हो गया। फाई कितना हो जाएगा, pi minus two I alpha which is pi minus two pi by three which is pi by three. इसको इनके बीच का फेज डिफरेंस कितना रहेगा, पाई बाई थ्री रहेगा। और आपसे वही पूछता है कि फेज डिफरेंस बताइए, अपने को आंसर मिल गया। सो, कई सारे पॉइंट्स कि मैक्सिमम सेपरेशन कैसे मिलता है जब सेम वेलोसिटी होती है, सेम वेलोसिटी कब हो सकती है, बोथ साइड सिमेट्रिकल, फिर वो वैल्यू कितना दिया था, ए के बराबर दिया था, इसका मतलब A by two, A by two. फिर अपने, ये निकाल लिया कि, ये एक, एक का एंगल कितना है, दूसरे का एंगल कितना है, तो दोनों के बीच का एंगल कितना है, दोनों के बीच का एंगल फाई है। तो जब वो सेम डायरेक्शन में सेम वेलोसिटी से चलते हैं तो फेज, फेज डिफरेंस कांस्टेंट रहता है। तो इस तरह से हम पाई बाई थ्री आंसर कर देंगे, सी ऑप्शन अपना आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को कंसीडर करते हैं, ये लास्ट है, अच्छा क्वेश्चन है और ये अपने को समझ में आता है तो फिर हम लोग इसको यूज़ करने में एक्सपर्ट हो जाएँगे। ये बोलता है कि there are two particles P and Q, describe simple harmonic motion of same period, same amplitude along the same line about the same equilibrium position. तो वो सारी कहानी बताई है कि एक ही सर्कल बनाना, दो पार्टिकल उसी पे चलाना है। फिर when P and Q are on opposite sides of O at the same distance from O, they have the same speed 1.2 meter per second in the same direction. तो इतना कहानी को पहले समझते हैं। सो सेम डिस्टेंस है, सो लेट्स से ये P point यहाँ पर है, Q point है, ये तो O, OP और OQ बराबर है और they are moving in the same direction. तो सेम डायरेक्शन मूव करने का मतलब हुआ कि अगर P, P origin की तरफ आ रहा है, सो Q origin से दूर जा रहा है। सो P, uh, किसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर रहा होगा, यहाँ पे एक पार्टिकल रहा होगा, उसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर P रहा होगा। सो इसको इस तरह एंटी क्लॉकवाइज में चलना चाहिए। Q किसका फुट ऑफ परपेंडिकुलर रहा होगा, वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो, जहाँ पर कट करेगा वो, वो पॉइंट आप ऊपर और नीचे कहीं भी चूज कर सकते हो, चॉइस अपनी है। फिर हम लोग सिमेट्रिकली देखते हैं। सो, uh, फिर इसके बाद they should be moving so, uh, in the same direction, तो इसके एंगल ऑफ वेलोसिटी हम लोग यहाँ पे देते हैं। और सिंस ये सेम एंगल ऑफ वेलोसिटी से चल रहा है तो ये जो फाई है वो कांस्टेंट रहने वाला है, रेडियस ए के बराबर है। लेट से ये एंगल थीटा है अपने लिए। ये जो वेलोसिटी दी गई है वो दोनों पार्टिकल की स्पीड बेसिकली वो we one है, और we one की वैल्यू कितना दिया गया, 1.2 मीटर पर सेकेंड। तो पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अच्छा, किसी भी लोकेशन पर SHM में जो वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है वो होता है v is equal to omega under root A square minus x square. X का मतलब हुआ इसकी लोकेशन, ये डिस्टेंस ओ पी या फिर ओ क्यू। अगर हम लोग ओ पी की बात करते हैं तो O P is going to be A cos theta, so O P is equal to A cos theta which is x. So यहाँ से अपने को पता चला V one is one point two and then omega is unknown and this is under root A square minus x की जगह हम लिख देंगे A square cos square theta which came out to be one point two is equal to A omega sine theta. अब यहाँ पर अपने को निकालना क्या है, क्वेश्चन बोलता है कि मैक्सिमम वेलोसिटी निकालनी है, तो मैक्सिमम वेलोसिटी ए ओमेगा होगा। तो अगर अपने को थीटा पता चल जाए तो ए ओमेगा निकल के आ जाएगा। उसके लिए अपने के पास दूसरी कंडीशन भी है। सेकंड कंडीशन क्या है, यहाँ से लिखा when their displacements are the same they have the same speed of this in opposite direction. So अब देखो ये पहले 1.2 मीटर पर सेकंड था, अब ये 1.6 मीटर पर सेकंड है, तो थोड़ा ओरिजिन की तरफ आ गया होगा। अब जब फ्यूचर में आगे चलेगा तो पी पॉइंट इधर आएगा तो क्यू पॉइंट अपना इधर आ जाएगा। एक ऐसा लोकेशन आएगा जहाँ उनका डिस्प्लेसमेंट सेम होगा, that means they will be located at the same location. तो जब ये पॉइंट यहाँ पहुँच जाए और ये पॉइंट यहाँ पहुँच जाए तो उनका टॉप परपेंडिकुलर एक ही पॉइंट पर गिरना स्टार्ट हो जाएगा। तो उसके लिए मैंने अलग से पिक्चर बनाई है ये। तो पी वाला पॉइंट यहाँ पे पहुँच गया, क्यू वाला पॉइंट यहाँ पे पहुँच गया, बेसिकली पी क्यू यहाँ पर है तो उनके पार्टिकल्स यहाँ पर गए। और अभी ये इधर आ रहा था तो इसका मतलब है कि, अ, पी वाला पार्टिकल इधर जा रहा होगा और क्यू इधर चलना स्टार्ट हो गया, तो ये इनकी डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी अपोजिट हो जाएगी, जो कि अपने को रिक्वायर भी है। ओके, सो और वो वेलोसिटी कितनी है, let's call V two, V two की वैल्यू 1.6 दी गई है। अब अपने को ये डिस्टेंस लगे कि ओरिजिन से ये कितना डिस्टेंस पर है, तो ये डिस्टेंस इसके बराबर होगी और इसी को नाम हम एक्स डैश मानने वाले हैं। अच्छा, इनके बीच का जो फेज डिफरेंस है फाइव, वो कांस्टेंट रहने वाला है। और यहाँ पर ध्यान से ऑब्जर्व करो, अगर हम यहाँ से ड्रॉ करते हैं ये टोटल 90 डिग्री है, तो ये जो, आ, ये फाइव बाई टू होगा तो थीटा की value minus five by two के बराबर, ninety minus five by two के बराबर हो जाएगी। सिमिलरली अगर आप यहाँ से देखो, अगर हम ये लाइन ड्रॉ करते हैं और ये लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये फाइव बाई टू है, तो ये जो एंगल है वही थीटा हो जाएगा। सो इसका मतलब अगर ये एंगल थीटा हो गया, ये उसकी, आ, रेडियस ए है, तो ये एक्स डैश हो जाएगा base which is a cos theta, sorry a, sorry base नहीं होगा, बेस यहाँ पर है और ये परपेंडिकुलर आएगा क्योंकि ये परपेंडिकुलर है। सो यहाँ पर एक्स डैश की वैल्यू आ जाएगी a sine theta. You can see the geometry. So V two की वैल्यू आएगी omega under root a square minus x dash square, x dash की वैल्यू यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर देंगे। वी टू की वैल्यू 1.6 दी गई है, तो ये 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा, कॉस थीटा में आ जाएगा। सेकंड इक्वेशन आ गई। अब फर्स्ट और सेकंड से थीटा को गायब करना है, स्क्वायर अंडर रूट कर दीजिए। सो 1.2 का स्क्वायर प्लस 1.6 का square is equal to a omega का whole square into cos square theta plus sine square theta 1 हो जाएगा। So a omega which is the maximum velocity, इसकी वैल्यू आएगी अंडर रूट 1.2 का स्क्वायर प्लस 1.46 का स्क्वायर, जिसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2 मीटर पर सेकेंड। तो हम आंसर क्या करेंगे, 2 metre per second is going to be the maximum velocity of particles. Okay, तो इस तरह से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। I hope this will help you. Thank you.